भारत की इस घटना ने अंतरतम से लोगों को झकझोरा है। जिस देश में द्रौपदी के चीर हरण के बाद 18 अक्षौहिणी सेना कटकर मर जाती है, जहाँ माता सीता के अपमान के बदले लंका में चिराग जलाने वाला भी रावण के वंश में कोई नहीं रहा। आज उस देश में, उस देश की बेटियों के साथ जो कुछ हो रहा वही हुआ जो मुगलों के शासन में होता था। ये तालिबानी शासन, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल तो चला, लेकिन मोदी जी ने एक नया काल आरंभ किया, भौकाल। कुछ करना नहीं है देशी में, हाथ गोड़ बंद न होए, काम एक को झंड न होए, झंड कर दिया इन्होंने, कोई काम नहीं है। अगर सोशल मीडिया न होती भारत के अंदर तो भारतीय जनता पार्टी ने जो कर्म किए हैं वो पूरे देश को अब मगर की तरह निगल लिया हो।
जी जी। जी जी।
सोशल मीडिया ही है जिसने तमाम घटनाएँ वायरल कर कर के और दिखा दिखा के सरकार के कान खड़े किए, लेकिन सरकार का कान खड़ा इतने होता है कि वो अपनी इज्जत बचा ले। यहाँ तो इज्जत भी नहीं बचाया। अभी मोदी मोदी जी ने लघुशंका कर दिया, दस फीट का गड्ढा हो गया। आज की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, अभी अभी शाह जी का हेलीकॉप्टर एक मक्खी से टकरा गया है।
भारत में इस समय प्यार और बेवफाई की तो चर्चा आम थी, इसी बीच एक दिल दहलाने वाली घटना हो गई मणिपुर में। ऐसा दृश्य जिसने पूरे भारतवर्ष जिससे एकदम से आपसे कलेजा छलनी हो गया और दो महिलाओं को नंगा करके उनकी परेड निकाली गई, उनके जो है अश्लील उनसे हरकत की गई, वो दृश्य बताने लायक नहीं है। इसी पर चर्चा करने के लिए आज हम हैं पूर्वांचल के शिवसेना प्रमुख हमारे साथ में संतोष दुबे जी हैं। आपसे जानना चाहेंगे सर कि इस पूरी घटना पर को आप किस रूप में लेते हैं। सबसे पहले Ayodhya Darpan में स्वागत है।
ये घटना आज़ाद भारत के लिए बहुत शर्मनाक है, पीड़ादायी है, और इसके जिम्मेदार जो भी लोग हैं वो तो एक अलग विषय है, लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस देश के गृह मंत्री और प्रधानमंत्री की बनती है।
जी। जी जी।
जो मणिपुर पिछले तीन महीने से ढाई महीने से जल रहा था, उस मणिपुर की आग बुझाने के लिए कभी दो मिनट का भी मौका भारत के प्रधानमंत्री को और गृह मंत्री को नहीं मिला।
जी। जी जी।
पूरी दुनिया में आपने भ्रमण किया, पूरा विश्व घूम आए, अपना देश नहीं देख पाए, अपना परिवार नहीं देख पाए। और इस भारत में जहाँ यत्र पूज्यन्ते नार्यस्तु रमन्ते तत्र देवता, जहाँ नारियों की पूजा होती है वहाँ देवता निवास करते हैं, जहाँ की उक्ति पूरे विश्व को आलोकित करती है, प्रभावित करती है और पूरा विश्व भारत की ओर ज्ञान, भक्ति, करुणा की निगाहों से देखता है कि इनसे हमें प्राप्त होगा।
जी। जी जी जी
ये परम ऊर्जा के स्रोत हैं भारतीय लोग।
जी
लेकिन भारत की इस घटना ने अंतरतम से लोगों को झकझोरा है।
हम्म, जी जी
दुखद ये है कि जो राष्ट्रवाद की बात करते थे, जो कहते थे कि हमारे लिए सब भाई भाई हैं, नारियाँ हमारे लिए वंदनीय हैं, बेटी बढ़ाओ बेटी, अब उसमें तो वो बहुत कुछ बोल गए थे और जो बोल गए थे वही करवा भी रहे हैं।
जी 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 हम्म,
प्रधानमंत्री ने जो बोला था वही करवा रहे हैं। बेटियों के साथ जो कुछ हो रहा है, एक विषय है कि जिस देश में द्रौपदी के चीर हरण के बाद 18 अक्षौहिणी सेना कटकर मर जाती है, जहां माता सीता के अपमान के बदले लंका में चिराग जलाने वाला भी रावण के वंश में कोई नहीं रह गया।
जी जी
आज उस देश में, उस देश की बेटियों के साथ जो कुछ हो रहा है, वो ईसाई हों, वो मुस्लिम हों, वो हिंदू हों, वो कोई भी हों, वो इस देश के नागरिक हैं, उनका अधिकार है। ये सब कुछ वही हुआ जो मुग़लों के शासन में होता था। ये तालिबानी शासन है। ना होगा, नहीं बोलेंगे, पूरी दुनिया आपको धिक्कारेगी। और मैं समझता हूँ कि प्रधानमंत्री को न बोल करके उन्होंने अपना छप्पन इंच वाला सीना जो है उनका, हालांकि हमारे देश में भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल तो चला, लेकिन मोदी जी ने एक नया काल आरंभ किया, भवकाल।
जी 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 हम्म,
कुछ करना नहीं है। वो हमारे यहाँ कहावत कही जाती है देशी में, हाथ गोड़ बंद न होए, काम एक को झंड न होए।
जी जी जी
तो झंड कर दिया इन्होंने, कोई काम नहीं है। बेरोजगार अपने में परेशान, किसान अपने में परेशान, जनता अपने में परेशान।
बताइए, ये मई की घटना है, मई के बाद अट्ठा आठ मई की घटना, तेरह दिन बाद हाई एफ I R दर्ज होती है और दो तीन महीना, मतलब कि तीन दो महीना बीतने के बाद तीन महीना तब ये वायरल होता है। सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा आरोप लगाया जाता है कि बातों को बढ़ाती चढ़ती, क्या सोशल मीडिया ही अब प्रामाणिकता देगी इन सब घटनाओं की, तभी इस पर कार्रवाई होगी?
अगर सोशल मीडिया न होती भारत के अंदर, तो भारतीय जनता पार्टी ने जो कर्म किए हैं वो पूरे देश को अब मगर की तरह निगल लिया होता, सारी घटनाओं खा पी जाते, इसको भी चटनी की तरह चाट गए होते।
जी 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 जी
ये सोशल मीडिया ही है जिसने तमाम घटनाएं वायरल कर कर के और दिखा दिखा के सरकार के कान खड़े किए, लेकिन सरकार का कान खड़ा इतने होता है कि वो अपनी इज्जत बचा ले, यहाँ तो इज्जत भी नहीं बचाया।
जी जी हम्म, जी जी
तो सोशल मीडिया धन्यवाद की पात्र है कि उसने भारत की आबरू को, या यूँ कहें कि वर्तमान चीरहरण को बचाने में विदुर की भूमिका अगर कोई ठीक से निभा रहा है और ऊपर से भगवान श्री कृष्ण का अंश भी दिखता है कहीं से, तो वो केवल सोशल मीडिया में है।
हम्म, जी जी हम्म,
बाकी जो गोदी मीडिया, जिसे आप मोदी मीडिया, पेड मीडिया, ठग मीडिया, धूर्त मीडिया जिसे आप कह सकते हैं, या वो सरकार की जो जूते और चप्पलें बनकर रह गए, उन्होंने तो नाश कर दिया इस देश का। ये देवर्षि नारद की परंपरा की व्यवस्था है, जहाँ संवाद ही विशेषता थी जहाँ की, और सच कहने का जहाँ स्वभाव लोगों में था। ये तो क्या है, आज अभी मोदी मोदी जी ने लघुशंका कर दिया, दस फीट का गड्ढा हो गया, आज की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, अभी अभी शाह जी का हेलीकॉप्टर एक मक्खी से टकरा गया। अरे क्या दिखाते हो, क्या तमाशा है। मोदी चालीसा पढ़ते पढ़ते, अमित शाह का चालीसा पढ़ते पढ़ते आपने क्या कर दिया, कहाँ पहुँचा दिया। तो ये सोशल मीडिया ही है जिसने सही चीज़ दिखाई, दिखाएगा, करता रहेगा। इस पर भी बैंड करने की कोशिश करेंगे।
मुख्यमंत्री वीरेंद्र सिंह कहते हैं घटना आम है, सौ दो सौ घटनाएँ इस तरह की हुआ करती हैं।
सही कहते हैं, उन्होंने सही कहा, उनकी जानकारी में है, मौका उनको भी मिला होता तो भी सब कर लेते, कोई दिक्कत नहीं। ये तो उनके यहाँ ब्रजभूषण सिंह हैं, उनके यहाँ कुलदीप सेंगर हैं, उनके यहाँ वो बाबा चिन्मयानंद हैं, तो इन वीरेंद्र सिंह भी हैं, तो कुछ भी कर सकते हैं। जो मुख्यमंत्री इतना नाकारा हो कि खुद कह रहा हो कि ऐसी हजारों घटनाएँ हुई हैं, मैंने उनको देखा, बोल रहे थे कि ऐसी सैकड़ों हजारों घटनाएँ हुई हैं। अभी कितना कमज़ोर आदमी है, छप्पन इंच सीने वाले का एक मुखिया, एक राज्य का मुखिया इतना कमज़ोर है कि वो हमको लगता है कि उस व्यक्ति को सुसाइड कर लेना चाहिए कि जो हमारी जिम्मेदारी है। अगर एन वीरेंद्र सिंह की बेटी के साथ ऐसा हुआ होता, सपोज कीजिए,
राष्ट्रपति महिला है जहाँ की इस देश की, बताइए।
नहीं, राष्ट्रपति की बात तो राष्ट्रपति खुद आहत हैं, पीड़ित हैं, राष्ट्रपति की कुछ चल थोड़ी रही है। राष्ट्रपति को एक चेहरा बना दिया कि साहब हम दलित जिससे प्रसन्न रहें, दलित की दरिद्रता दूर हो जाए इससे कोई मतलब नहीं, नेताजी को नेतागिरी चमकाना है। अब राष्ट्रपति बनाना है, पहले रामनाथ जी थे, अब द्रौपदी मुर्मू जी आ गई, स्टैंप है, उनका प्रयोग करना है, उनसे कोई काम नहीं हो सकता है ना। ऐसे व्यक्ति को बनाया जाता है कि कुछ कर सके।
अभी तक कार्रवाई के नाम पर केवल एक व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है, बाकी लोग अभी घूम रहे हैं। क्या हो
वो जो अरेस्ट किया गया होगा वो एन वीरेंद्र का विरोधी रहा होगा, वो उस घटना को गुनाहगार नहीं रहा होगा। हाँ, गुनाहगार ब्रजभूषण आज तक नहीं गिरफ्तार हुआ। पूरे देश की पहलवान बहनें हमारी बेटियां चिल्लाती रह गईं, लेकिन नेताजी ताल ठोंककर पूरे मस्तक पर चंदन लगाकर राजस्थानी गमछा सर में बांधकर ऐसे लगता है जैसे पूरा विश्व विजय करके आ रहे हैं। अभिमन्यु यही हैं, महाभारत युद्ध के सबसे बड़े शहीद।
हाँ तो ऐसा नहीं है कि देश जानता नहीं, लोग 24 का इंतज़ार कर रहे हैं, प्रतीक्षा कर रहे हैं। इन सारे बलात्कारियों को जेल भिजवाने के लिए जनता अब काम करेगी, प्रतीक्षा है लोगों को।
अपनी तरफ से क्या मांग करेंगे आप, घट किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए?
अच्छा, मांग किससे करें,
हम्म, जी जी।
किस पर करूं गुमान पिया मोर बाउर, किससे मांग करें?
जी जी। जी जी।
वो एन वीरेंद्र से, छप्पन इंच सीने वाले से, या देश के उन घड़ियालों से मांग किया जाए जिनका न चाल चेहरा अच्छा है न चरित्र अच्छा है, उनसे मांग करें। मांग प्रभु से, परमेश्वर राम से है कि हे राम, अपने इस देश को आप ही चला रहे हो, इसको बचाओ। और ये जो नकली राम भगत हैं, फर्जी वाले, जिनको गायत्री मंत्र याद नहीं, जिनको महामृत्युंजय याद नहीं है, और जिनको कंधार और पटना की दूरी नहीं पता है, जिनको ये भी नहीं मालूम है कि गुरु नानक देव जी और बुद्ध जी और कबीर साहब एक साथ बैठ के चाय पी रहे थे।
जी जी। जी जी।
जब इतने मूर्ख लोग शासन सत्ता में बैठे हों तो उनसे क्या मांग करेंगे आप?
जी।
तो आप मांग भगवान से ही कर सकते हैं। मैं प्रभु राम से कहता हूँ कि प्रभु आपके नाम पर ये जो कौआ लोग दुकान चला रहे हैं काँव काँव करके, तो बाग के मालिक को इन कौओं ने खदेड़ दिया है, वो तो रह नहीं गए, सब हटा दिए गए हैं। अब इस देश को आप ही बचाइए, कोई और हनुमान भेजिए यहाँ, कोई एक और अर्जुन भेजिए, कोई एक चाणक्य, एक पुष्यमित्र शुंग भेजिए जो इन आतताइयों को मारे। ये मुगलों से ज़्यादा खतरनाक हैं, ये अंग्रेज़ों के भी बाप हैं।
जी जी।
ये दिन भर में छः बार कपड़े और पगड़ी सूट पैजामा बदलने वाले लोग कितने बार और क्या बदलते होंगे वो मैं घुमा के बता रहा हूँ, क्या क्या बदलते हैं ये। इनका चाल चरित्र चेहरा वो तो आपने सब देख लिया है, पूरे देश ने देख लिया है। हर साल दो करोड़ लोगों को काम देते देते पूरा देश रोजगार से भर गया है। हर खाते में पंद्रह बीस लाख देते देते सब रईस हो गए हैं, वो तो आपने देख लिया। किसानों की आय अब बीस गुना कर दिया इन्होंने, इतना संपन्न हो गया भारत के किसान की उसके पास रुपया रखने की जगह नहीं है, बैंक बंद कर दिए जा रहे हैं, कहाँ रखे बेचारा। और रामलला इतने दुखी हैं अपने इन भक्तों, नकली भक्तों कर, करतूत देकर कि पूरी अयोध्या तोड़ दी गई है, सौ से अधिक मंदिरों को तोड़ दिया गया है, मस्जिद को एक नहीं छू रहे हैं।
जी जी जी।
एक भागवत महापुराण में कथा है, एक वासुदेव पौंड्रक था, फर्जी कृष्ण बनकर आया था, तो वही पौंड्रक लोगों का शासन चल रहा है। ये वो फर्जी उनके पास बलराम है, फर्जी हनुमान है, फर्जी पौंड्रक है, वो वासुदेव कृष्ण है। तो ये फर्जी लोगों का सब चल रहा है, झूठा ही लेना झूठे देना। गोस्वामी जी ने लिखा है, मैं अपनी ओर से कुछ नहीं कह रहा हूँ। झूठे लेना झूठे देना, झूठे भोजन झूठ चबाना। और उन्होंने आगे लिखा, काकभूषुंडी जी गरुड़ जी को बताते हैं कि जाके नख और जटा विशाला ते प्रसिद्ध तापस कलिकाला। बड़ी बड़ी जटाओं वालों को देख लीजिए, चाहे वो मौलाना हो, चाहे हमारे हिंदू समाज के नकली धर्म गुरु हों, वो अब तो तमाम जगत गुरु हैं ना। हमने तो सोलह जगत गुरु सुने थे, सोलह के बाद चार मुख्य धर्मगुरु शंकराचार्य थे, अब तो हज़ारों शंकराचार्य बन गए हैं, हज़ारों धर्मगुरु हैं। तो मैं टीवी चैनलों में जो कथा सुनता हूँ तो वो सब भविष्यवाणी फर्जी करते रहते हैं। अपनी आँख नहीं है, अपना कान नहीं है, अपना पाँव नहीं है, अपने पास कोई ज्ञान नहीं है। भविष्यवाणी करते हैं कि मोदी है तो भारत है, लगता है इसके पहले भारत था ही नहीं। तो एक तमाशा बन गया है आज भारत जो है, एक इसको यूँ मान लीजिए एक चिड़ियाघर बन गया है। संसद भवन तो चिड़ियाघर है ही है फिलहाल, चिड़ियाघर।
आप हैं संतोष दुबे जी, पूर्वांचल प्रमुख हिंदू शिवसेना। ये कह रहे हैं कि माँ किससे करें, ईश्वर इनको सद्बुद्धि दे, ईश्वर इनके अंदर अपने अंदर जब तक आत्मबोध नहीं होगा तब तक कोई काम बनने नहीं। ढेर सारी शुभकामना। आपने Ayodhya Darpan से बात की।
ठीक, जय सिया राम।